नमस्कार दोस्तों मेरे नाम इंजिनियर विनेर राय है और आप देख रहे हैं करियर डिफेंस स्कूल अमबालत दोस्तों इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे भोसला मिलिटरी स्कूल की तो दोस्तों अगर आप महरास्ट्रा से हैं तो आप जरूर अगर आप स्कूल के बारे में आपको ज्यादा से ज्यादा जानकारी देपाँ तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे admission process की अगर आप अपने लड़के को admission करवाना चाहते हैं सिर्फ boys के लिए क्योंकि भोसला military school में जो target होता है वो सिर्फ और सिर्फ defense को target किया जाता है NDA को target किया जाता है और यहां पर पढ़ने वाले 11th और 12th class के जो बच्चे होते हैं सिर्फ boys को admission मिलता है और उनको सिर्फ और सिर्फ non-medical की training यानि physics chemistry math English और हिंदी के ऊपर training करवाई जाती है क्योंकि यहां का जो focus होता है वो mainly आपका focus जो होता है वो NDA के ऊपर training की जाती है और आपको मैं बता दूँ कि जो admission है वो यहां पर कोई भी boy जो 5th class से लेकर के 11th class में हर साल admission ले सकता है मई के first week में exam conduct किया जाएगा फरवरी March April आप proper तीन महिने का crash score join करके भोसला military school की training अपने बच्चे को आप करवा सकते हो तो सबसे best part यह है कि अगर आपके बच्चे को signing school और military school में admission नहीं मिला है तो आप यहां के लिए कोशिश कर सकते हो form भरवा सकते हो और 741-9999-228 per call करके आप कोई भी जानकारी बोसला military school से related आप ले सकते हो और अगर आपको 5th class से ले करके 9th class का अगर आपको admission form आपको भरना है तो आपको बदा दू कि 710 रुपे का form आप online debit card और credit card की मदद से आप बोसला military school का form online आप भर सकते हो इसके अलावा 31 March form भरने की last data में आपको बदा चुका हूँ आप demand draft के थूँ आप demand draft के थूँ भी application form भरवा सकते हैं लेकिन मैं आपको suggest करूँगा कि आप online process आप इस्तमाल करके online process में आपको form भरना है demand draft वाला process आपको यूज नहीं करना है क्योंकि उसमें कही बार form लेट हो जाता है इसके बाद मैं आपको बताऊंगा यहां पर अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको अगर आप admission लेना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या documents की requirement जो है जो बच्चे admission लेना चाहते हैं उनको क्या-क्या documents का ध्यान रखना पड़ता है तो आपको यह चीज समझना पड़ेगा जिस भी स्कूल से आप पढ़ने आ रहे है school living certificate आपके पास TC होना चाहिए जिस भी class में आप पढ़ रहे हैं उस class का आपके पास mark sheet होना चाहिए इसके अलावा आपने school के लिए apply किया है वो certificate होना चाहिए इसके अलावा आपके पास school का character set deflate होना चाहिए जिस भी school से आप आ रहे हैं जिस भी board से आप आ रहे हैं और इसके अलावा आपके पास अधार card होना चाहिए अधार number आपके पास होना चाहिए इसके अलावा जो बच्चे 11th और 12th class में पढ़ते हैं उनको सिर्फ और साइन्स स्ट्रीम से पढ़ाया जाता है English, Physics, Chemistry, GK, Math और Defense Studies करवाई जाती है तो यह चीज़े आपको समझना है जो यहां पर सिर्फ और सिर्फ स्पेशलाइज डिफेंस ट्रेनिंग की जाती है जैसे सैनिक स्कूल, मिलिटरी स्कूल, RIMC, देरादून में होता है 1937 में यह स्कूल आपका स्टार्ट हुआ है आगे चलते हैं और बात करते हैं आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी पेरेंट्स फॉर्म बर रहे हैं यह जो स्कूल है वो महरास्ट्रा बोर्ड द्वारा चलाया जाता है यानि यह एक CBSC बोर्ड नहीं है इसके बावजूद है बहुत जबर्द स्कूल है और आपके लिए बेस्ट ओपर्चुनिटी लेकर गया है तो अगर आप इंट्रस्टेड हैं तो आपको इस स्कूल के लिए जरूर अपलाई करना है और एंट्रेंस एक्जैम की तैयारी आप लोग जरूर करवाईए क्योंकि टाइम बहुत कम रहे गया आपको पूरी कोशिश करनी है 741-9999-228 पर कॉल करके आप अपने बच्चे का फॉर्म बोसला मिलिटरी स्कूल के लिए अपलाई कर सकते है 83 यह पुराना स्कूल है और यहां के जितने भी एलिमिनाई हैं मैं आपको बता दूँ कि जितने भी पुराने एलिमिनाई हैं आप देख सकते हैं यहां से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वह लेफटनेंट जर्नल लेफटनेंट जर्नल लेफटनेंट जर्नल एयर मार्शल विंग कमांडर तो यहां पर पढ़ने वाले जितने भी लोग है वह आर्मी एयर फोर्स और नेवी में ही जाते हैं तो आप य सब्सक्राइब कर सकते हैं 0253-230-9608 पर कॉल करके आप डिरेक्ली भोसला मिलिटरी स्कूल नासिक की आप कोई भी जानकारी आप ले सकते हैं तो इस वीडियो मेरी कोशिश यही थी कि कि मैं आपको एप्लिकेशन प्रोसेस के बारे में बताऊं एक्जैम जो मई के फस्ट वीक में कंड़क्ट किया जाता है और अगर आप हमारी मदस से फॉर्म बरना चाहते हैं तो 1200 रुपीज का ओन-लाइन फॉर्म आपको हमारी टीम भरके देगी फीस जो है वह 1,65,000 से लेकर वो ओन-लाइन है डीडी के माध्यम से जो फॉर्म भरे जाएंगे मैं आपको रिकमेंट करूँगा कि आपको डीडी के माध्यम से फॉर्म एप्लाए नहीं करना है और हर रोज रात को 9-10 में लाइव आता हूं अगर आपके मन में कोई भी डाउट है कोई भी प्रॉब्लम ह है तो आप डिरेक्ली हर रोज रात को 9-10 लाइव आकर के कोई भी सवाल जवाब कर सकते हैं अभी तक अगर आपने हमारा स्कॉलर्शिप फॉर्म नहीं भर रहा है तो आप हमारा स्कॉलर्शिप फॉर्म भर सकते हैं 1,10,000 रुबीस हमारे स्कूल का खर्चा आता है जिसमें बच्चों को रहना, पीना, खाना, बुक्स, बैग, मिटीरियल, ड्रेस, होट्स, राइडिंग, स्विमिंग, NCC की ट्रेनिंग, स्मार्ट क्लासेज, ये सारी ट्रेनिंग आपको हमारे विद्याले में करवाई जाती है और आप हमारे स्कूल में बच्चे को NDA के लिए, सैन स्कूल, मिल्टरी स्कूल के लिए तयारी करवा सकते हैं, और टोटल साड बच्चों को हमारे विद्याले में फ्री पढ़ाया जाएगा, तो अगर आप चात दें कि आपके बच्चे को स्कॉलर्शिप एक्जैम देने का मौका मिले, तो आप हमारे हेल्पलाइन नमबर पे क करके उसकी जानकारी ले सकते हैं, थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो, जै हिंद, जै वारत